So hey guys, कैसे हो आप सभी लोग, welcome back to my channel AG and I'm Manga तो guys, आज मैं explain करने जा रहा हूँ Book of Esper के episode number 324 को इसलिए वीडियो में आगे भरने से पहले ही, वीडियो को पहले ही like, share, comment, सब को शिकर डालिए और बाकि जिन लोगों भी इसके पिछले episode को नहीं देखा है, तो पहले जाकर के उनने episodes को देख लीजिए बाकि आज का episode भी काफी ज़दा amazing होने वाला है, इसलिए बिना किसी देरी के सुरू करते है हमारे आज की ये वाली episode तो अब इस episode की starting वापस से flashback दिखाते हुए होती है, जहापे की वो blue flame master अपने throne के उपर बैठा होता है और जूफेंग को देख हसते हुए कहता है कि my boy, मेरे बच्चे, तो finally हम लोग एक बार फिर से मिल ले हैं दूसरी और दर जूफेंग भी उस blue flame master को पैंचा जानता है और थोड़ा गवराते हुए कहता है कि तो ये तुम हो तो guys अगर आप लोगों को अभी तक ये अशूरा blue flame master के बारे में याद नहीं आया है लेकिन उस टाइम हम लोगों के इस master को spiritual form में दिखाये गया था जबकि अब इस episode में इसका face reveal हो गया है तो अब आगे इस episode में जूफेंग उस blue flame master को बाव करते हुए कहता है इस senior आपका बेहत बेहत शुक्रिया जो आपने मुझे इतनी बार save किया और मेरी इतनी जादा मदद की तो अब जूफेंग की ये बास सुन वो blue flame master हसते हुए कहता है कि लड़के मैंने तो तुम्हें सिर्फ एक ही बार save किया था और वो भी काफी पहले जब तुम घायल थे और उन वुल्फों के जुन्डे के बीच में फस गए थे इसके अलावा मैंने तो तुम्हें कवी save नहीं किया तो आखिर तुम ऐसा क्यों कह रहे हो कि मैंने तुम्हारी कई बार जान बचाई है तो जूफेंग कहता है कि क्या आप नहीं जानते जब senior ने मुझे अपनी अशूरा blue flame दी थी तो इस junior ने आपके उस अशूरा blue flame का अपनी जान बचाने के लिए कई बार यूज किया है तो ये चीज भी बिल्कुल ऐसी ही है जैसे कि senior ने खुद आगे आ करके मेरी जान बचाई हो इसलिए मैं आपके इस favor को कभी भी नहीं भूलने वाला तो blue flame master कहते हैं कि कोई बात नहीं मैंने तुमसे कभी भी इस सब के लिए payback करने के लिए नहीं कहा है और तुम क्यों ना उस blue flame को मेरे सामने मुझे दिखाने के लिए बाहर निकालो और blue flame master की ये बात सुन करके जूफेंग अपनी blue flame को बाहर निकालने के लिए चुटकी बजाते हूँ अपने मन में सोचता है कि आखर इसका ये सब कहने का क्या मतलव है मगर लेकिन क्या ही कर सकते हैं मैं फिलाल इसके सामने बिलकुल भी रजिस्ट करने की हिम्मत नहीं कर सकता फिलाल तो मुझे इसकी बात मानते हूँ इसके साथ चलना होगा और देखना होगा कि अवा गया अखर क्या होने वाला है ना सोच करके जूफेंग अपनी चुटकी बजाता है और जूफेंग की चुटकी बजाते ही उसकी उंगलियों के बीच में छोटी सी अचूरा ब्लू फ्लेम एक्टिबेट हो जाती है जिसे देख वो ब्लू फ्लेम मास्टर भी काफी ज़दा हैरान हो जाता है और फिर हसते हुए कहता है कि हाँ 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 जैसा की मैंने सोचा था बच्चे तुमने ऐसे पूरी तरीके से रिफाइन कर लिया चूरली सच में तुम काफी ज़दा लग्की हो इदर दूसरी ओर जूफेंग भी उसकी बात सुन करके तो कासा गवराती हुए कहता है कि सीनियर आखिरा आपका ये सब कहने का क्या मतलब है तो जूफेंग की बात सुन वो फ्लेम मास्टर उससे कहता है कि ये अशूरा ब्लू फ्लेम मैंने जन्म से ही पोजेस की हुई है जो कि हमेशा पूरी तरीके से मेरे माइंड के साथ कनेक्टेड रहती है और जब मैंने अपनी अशूरा ब्लू फ्लेम का कुछ हिस्सा तुमें दिया था तो मैं वो सब कुछ देख सकता था जो भी कुछ तुम कर रही थे तो फ्लेम मास्टर की ये बास सुन्जूफेंग काफी ज़ादा है और अपने मन में कहता है कि ये सब कुछ तो बिलकुल ऐसा है जैसे कि कोई हमेशा मेरे उपर अपनी नजर बना करके रखा हुआ है तो अब दर जूफेंग ये सब सोच रहा होता है कि तब ही फ्लेम मास्टर आगे कहता है कि बच्चे तुम सच में काफी ज़ादा सतर्क हो और तुमारे जैसे एक कमजोर व्यक्ति से मुझे क्या ही फायदा होगा मैं तो तुमारे उपर सिर्फ इसलिए नजर रख रहा था ताकि इन केस तुम कभी भी किसी बड़े खत्रे में फस जाओ तो मैं तुमारी मदद के लिए किसी को भेज सकूँ इसलिए प्लीज तुम ऐसा बैसा कुछ भी गलत मत समझो और मेरी इस गोडविल को बिल्कुल भी बढ़वाद ना करो तो विदर जूफेंग भी उस फ्लेम मास्टर की ये सारी बाते सुन करके अपने मन में कहता है इसमें कोई शक नहीं है ये आदमी ज़रूरी पवित्र डोमेन से आया हुआ है पर इसका पावर लेवल कम से कम एक सेंट या उससे भी उपर का है तो विदर जूफेंग फ्लेम मास्टर को देखते हुए ये सब सोच रहा होता है पर इस फ्लेम मास्टर भी आगे उससे कहता है कि अबी तुमें मेरी अशूरा बलू फलेम को प्राप्त किये हुए सरिफ कुछी समय हुआ है और तुमने स्रिफ इतने से ही समय में तुमने अशूरा फलेम को अपने अंदर refine करके उससे मेरा connection पूरी तरीके से cut कर दिया है तो इस सब के तो केवल दो ही मतलब हो सकते हैं कि या तो तुमने इसे अपने अंदर से निकाल करके फैक दिया है लेकिन तुम जैसे व्यक्ति के लिए ये चीज किसी हद तक थोड़ी कठिन है जबकि दूसरा अप्शन ये है कि तुमने ऐसे अपनी बॉड़ी में पूरी तरीके से कमबाइन कर लिया है और अपनी बॉड़ी के सबसे डीपेस्ट पार्ट में जोड लिया है जोकि और भी ज़्यादा कठिन और अनसुना है तो ये एक ऐसी प्रॉब्लम है तो कि मुझे कई सालों से परिशान कर रही है लेकिन अव मैं देख रहा हूँ कि तुमने वास्तब में ये सब कर लिया है बच्चे तुमें से पाकर के सच में काफी ज़्यादा भाग्य साली हो और इससे मैं सच में काफी ज़्यादा आस्चर चकित भी हूँ तो अब इसलिए मुझे बताओ कि आखिर तुम किस ग्रेंड मास्टर के आधीन हो तो विदर फ्लेम मास्टर के ये पूस्ते ही तूफेंग काफी ज़्यादा हैरान और शौक हो जाता है फिर वो कुछ दिर सोचते हुए अपने मन में कहता है कि मेरे लिए बैटर रहेगा कि मैं इसकी साइड ऑफ कौजन के लिए सावधानी बढ़तूं और इसे सब कुछ ब्रीफ और शौक में बताऊं और अब जब कि ये ब्लडी बेबी और पैट्रियाज ब्लड डीमन के बारे में अल्रेडी जानता है तो इतना सोचकर के जूफेंग पहले तो फ्लेम मास्टर को अपनी ग्रीटिंग शो कराता है और फिर उसे बताता है कि सीनियर मैं सीक्रेट डोमेन से आया हुआ हूँ यानि कि पवित्र डोमेन से आया हुआ हुँ और मैं पैट्रियाज ब्लड डीमन का एक डिसेंडेंट हूँ तब इधर जूफेंग की ये बास सुन वो फ्लेम मास्टर उसे कहता है कि तुम बकवास कर रहे हो पैट्रियाज ब्लड डीमन के लोग काफी ज़्यादा स्ट्रोंगर हैं लेकिन उन में से केवल सिर्फ एक ही सेंड था जिसने की ब्लडी बेबी की रिसर्च की परवाह की और 9 साल पहले मैंने तुमें जिन स्किल्स का इस्तमाल करती हुए देखा था वो इतनी ज़्यादा इंट्रिगेट और जटिल थी कि वो किसी भी एंपर के अंडर नहीं आ सकती थी तो अब इसलिए बोलो और एंसेंट एंपरो में से कौन सा एंपरो तुम्हारा मास्टर है तो अविदर फ्लेम मास्टर के इतनी दीब बातों को सुन करके जू फैंग और भी ज़्यादा हैरान और शौक हो जाता है इसी के साथ वो अपने मन में कहता है कि इस पर्सन की आँखे तो सच में काफी ज़्यादा शार्प और इंसीडियस है नौ साल पहले केवल मेरी अड़े फॉर्मेशन को देख करके इसने मेरे मास्टर के लेवल का पूरी तरीके से पता लगा लिया है लेकिन यहां तो ऐसा कोई भी व्यक्ती, कोई भी रास्ता नहीं है जोकि उन दस एंशेंट एंपरर और पैट्रियाच ब्लड डीमन के बारे में किसी भी तरीके से पता लगा सके और क्योंकि यह इन सभी बीश्टों के साथ गिरा हुआ रहता है तो यह सायद से इनका किंग भी हो सकता है लेकिन फिर भी इसे इस सब के बारे में पता कैसे हो सकता है तो अभी दर जू फैंग यह सब सूचते हुए परिशन होई रहा होता है तब ही वो फ्लेम मास्टर उसकी और गुर करके देखता है और उससे कहता है कि बच्चे मैं अपने जीवन में पूरी दुनिया भर में घूमा हूँ और सब कुछ किलियर देख सकता हूँ हो सकता है मैंने तुम से जिस बारे में पूछा है तुम उस बारे में मुझसे कुछ भी ना कह सको लेकिन फिर भी मैं अभी भी इसके बारे में अनुमान लगा सकता हूँ तुमारे हातों से यूज करी गई वो पिल्स और वो अरे फॉर्मेशन सच में काफी ज़ादा मार्वलस थी और जितनी ज़ादा वो रेर थी उससे भी आदेख तुमने ब्लडी बेबी को बनाने उसे यूज करने में पूरी तरीके से मास्टर हासिल कर राखी है और इस पूरे वल्ड में सिर्फ एक ही ऐसा एमपरोर था उसको कि इस हॉरिबल सीकेट आर्ट की पूरी नॉलिज थी तो क्या वो वही पुराना सन की नाइन सेनिटरीज है तो विदर भाई फ्लेम मास्टर की ये बास सुन करके जूफेंगे तो भाई पूरी तरीके से चक्के छूड़ जाते और वो काफी जादा हैरान हो जाता है पिर वो फ्लेम मास्टर को रेस्पेक्ट देते हुए कहता है इस सीनियर मैं आपकी इन ग्रेज आँखों को देख करके जो मैं काफी जादा हैरान और आस्चर चकित हूँ और हाँ मैं सच में नाइन सेनिटीज एम्परर का सकसेसर हूँ लेकिन मुझे कभी भी उन से मिलने का मौका नहीं मिल सका और विदर जूफेंग की ये बास सुन करके फ्लेम मास्टर उससे कहता है तुम्हारी ये बात सच में इंपॉसिबल के काफी ज़्यादा करीब है क्योंकि जितना मुझे पता है मुझे लगता है कि अब तक वो अल्रेडी मरने के बाद अंडर वर्ल्ड में चला गया होगा और अब तक एक गोष्ट भी बन गया होगा और उस वक्त दसों एम्परर्ड के टाइम पे और एक एम्परर के पास अपनी एक यूनिक स्किल थी जैसे कि Heavenly Emperor Eyes और Tyrant Emperors Divine Face जबकि Nine Senators इन सभी टेलेंट का एक भंडार था इसलिए उसकी ये बात बाकी के सभी Emperors के लिए एक काफी शर्म की बात थी इसलिए वो सभी के सभी उसे पूरी तरीके से फेक समझते थे लेकिन फिर भी Nine Senators शर्ली निस्चित रूप से लगातार वहाँ पे हमेशा बने रहे उन्होंने दुनिया की सभी Secret Arts और Cultivation Methods को एकटा किया और इस सभी Knowledge की वाजा से वो एक दिन तीन सबसे Strongest Emperors में से एक बन गए और फिर उन्होंने अपनी जिन्दिकी में जितनी भी Knowledge और Cultivation Practice को एकटा किया वो सब कुछ उन्होंने Nine Senators Secret Record में लिख दिया ऐसा ट्रेजर एक ऐसा खजाना जिसे पाने के लिए हर कोई प्यासा बैठा है और मैंने ये कभी भी नहीं सोचा था कि Patriarch Blood Demons Blood Infant Art यानि की Bloody Baby Art भी उसके हातों में ही गिर जाएगी बच्चे उस Record को अपने पास Hold किये रखना तो मैं बिल्कुल दुनिया के सबसे Brilliant Jam Library of Secrets की तरह बना देगी तुमारे हातों में उन सभी 200 Emperors की सभी की सभी Skills होंगी तो मैं Dao को समझने के लिए तो मैं तुमारे रास्ती में सबसे बड़ी Greatest Blessings मिली हैं तो अविदर Flame Master की ये बास सुन करके Zhu Feng आगे अपने मन में कहता है कि सिर्फ कुछी सब्दों में इनोंने मुझे Nine Sanities Secret Record के सभी Holders का ग्यान करा दिया और Secret Demon World में हर कोई इसके अंदर गया जिसका के अंत मेरी Ultimate मिर्त्यू के साथ हुआ तो अविदर Zhu Feng इतना सोचने के बाद Flame Master से कहता है कि सीनियर आपकी टोन यानि कि आपके बोलने के तरीके से मुझे लगता है कि आप उन सभी 10 Emperor से अच्छी तरीके से Familiar हैं इसलिए आपका उन से इतना ज़्यादा परिचित होने की वज़ा से मैं काफी ज़्यादा आज चड़े चकित हूँ तो अविदर Zhu Feng के इतना कहने के बाद Flame Master उससे पूछते हैं कि जब तुम Lightning Cannon में गई थे तो तब तो मैं वहाँ पे क्या मिला था तो अविदर Zhu Feng Flame Master के ये बाद सुनकर के और भी ज़दा हैरान हो जाता है लेकिन फिर वो से बताता है कि हाँ Senior मैं सच में वहाँ पे गया था और Senior उस समय भी इस अशूरा ब्लू फ्लेम ने मेरी वहाँ उस Lightning Cannon की Lightning Array Formation की लाइट से फाइट लड़ने में काफी ज़दा हेल्प की थी और मैं अभी भी नहीं जानता कि क्या Senior को Purple Lightning Divine Eyes चाहिए या मेरी Divine Eyes of the Void तो अविदर Zhu Feng के ये बाद सुनकर के फ्लेम मास्टर भी काफी ज़दा हैरान हो जाते हैं और फिर वहाँ पे जोर जोरो से हसते हुए कहते हैं कि बहुत अच्छे बच्चे After all तुमने इसे आखिर कर फाइंड कर ही लिया और मेरी Assistance और मेरी साहिता तुमारे उपर बिल्कुल भी बरवाद नहीं हुई तो अभी दर फ्लेम मास्टर यहाँ पे यह सब कहते हुए जोरो से हसरा होता है अभी दूसरी और जूफेंग भी अपने मन में कहता है कि मुझे इस बात की बिल्कुल पूरी तरीके से assurance थी कि यह Heavenly Emperor की Ultimate Skill Divine Eyes of the Void को पाना चाता है लेकिन वो मेरी आखो को नहीं निकालेगा है न तो अभी दर जूफेंग के यह सब सोचने के बाद दर दूसरी और वो अशूरा फ्लेम मास्टर उससे कहता है कि बच्चे क्या तुम यह नहीं जानना चाते कि आखिर मैं कौन हूँ और अब अगर जानना चाते हो तो तुम आफ खुशी से यह देखो इतना कहकर कि वो फ्लेम मास्टर अपनी अशूरा ब्लू फ्लेम को फुल्ली अलिस्च करता है जिस वया से वहाँ पे एक काफी जादा पावरफुल प्रेसर रिलीज होता है और उस फ्लेम मास्टर के उपर उसकी अशूरा ब्लू फ्लेम से बड़ा सा ब्लू करर का पंक्शी बीस्ट बन जाता है जिसे देखकर के जूफंग काफी जादा हैरान होता हुए कहता है यह तो उन पाचो ग्रेट सीकेट बीस्टो का हैड वाल्टिंग कॉंग पैंग है तो गाइस जूफंग के इतना कहते हैं यहां पे हमारे यह वाला एपिसोड पूरी तो यह किसी कम्प्लीट हो जाता है अब फिलाल इसका अगला एपिसोड कल आएगा जिसमें की हमें पता चलेगा कि क्या सच में जूफंग को इन आइज ओफ दा वाइड और परपल गोर्डन आइज में से किसी एक को देना होगा या फिर जूफंग क्या इन सब मामलों से बच जाएगा यह सब तो आप लोगों आप कल देखने को मिलेगा फिलाल गाइज अगर आप लोगों को यह वाली वीडियो जरासी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज एक लाइक कर देना और वीडियो को जारा से जादा कमेंट और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूल से कर देना शुक्रिया